सभी भेजने वाली है इशान की बेहनों को जेल जिस से लगने वाला है सब को तगड़ा जटका बल दोस्तों स्टार प्लस के सीडियल गुम है किसी के प्यार मेमे कोई तड़का लगे इस बात का फैंस को विसपरी से अंतजार था और आप ऐसा लग रहा है कि वो घड़ी जैसे आही गई है आप देख सकते हैं किस तरह से लेटिस्ट खबरों की माने तो कहा जा रहा है कि सभी जो है दुरुवा और अन्वी को इतनी आसानी से छोड़ने वाली नहीं है हाला कि सुरेखा जो है वो हर कोशिश करेगी कि इसके घर की बेटियों को कुछ ना हो लेकिन याप पर सभी जो है वो भी इन लोगों को सबक सिखाने से पीछे नहीं हटने वाली है साथ ही बात करें इशान की तो इशान जो है वो भी इस बार अपनी बेहनों की जगा साथ देने वाला है सवी का और सवी का साथ देते देते कहीं वो अपने परिवार के खिलाफ ना हो जाए जो इस बात की सुरेखा को टेंशन भी है तो चलिए बताते हैं इसी के साथ सीरिल के आने वाले ट्राक में क्या के होने वाला है बल जैसे कि आज आज आप देखेंगे कि इशान जो है दुरुआ और अनवी दोनों की ही कलास लगाता हो नजराने वाला है वो उने वार्णिंग भी देगा कि अगर दुरुवा ये तुम ने किया होगा तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं क्योंकि सभी को जैसे तुम लोग ने क्लासरूम में बंद किया था वो पिचारी बहुत परिशान हो गई थी और उसकी परिशानी देखकर कॉलेज पर सवाल उठेंगे और एज़ा कॉलेज मेंबर मैं तुम लोगों को छोड़ूंगा नहीं अलाकि दुरुवा और अन्वी ने अभी तो जूट बोल दिया है लेकिन सवी जो है इन दोनों को सबक सिखाने वाली है ताकि दुरुवा कभी आगी जिन्दगी में ऐसी हरकत ना करे वहीं अमने देखा था कि इशान जो है सुरेखा से भी बात करता हुआ नज़र आया था इशान ने सुरेखा से क्लियरली कह दिया था कि अगर ये सारी हरकतें दुरुवा ने कियोंगी तो मैं उससे छोड़ूंगा नहीं क्योंकि ये कॉलेज के रूल्स के खिलाफ है साती सवी जो है रैगिंग को लेकर कमप्लेंट करने वाली है सभी पुलिस स्टेशन जाने वा कि कैसे सभी का एक्सिडेंट हो जाएगा जिसके बार वो सीधा बोसले हाउस में पहुंच जाएगी जहां इशान देखकर उसे हैरान हो जाएगा अनके अब देख सकते हैं इशान बीच में खड़ा है उसकी दोनों बेहने उसके अगल बगल खड़ी है यानि कि सभी को जाल इस वीडियो में इतना ही टीवी बॉलिवर्ट से जुड़ी हुई तमाम अपडेट के लिए जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप इस वीडियो को हमारे फेस्बुक पेच पर देख रहे हैं तो जल्दी से इसे भी फॉलो करें